Hello students, this is Jitendra sir. आज हम क्लास-4th के बच्चों को Hindi लिटरेचर के अंतर्गत जो पुस्तक पहले चलती थी वह चेंज हो गई है। अब सरस्वती प्रकाशन की ये उदिता के नाम से Hindi लिटरेचर की बुक चल रही है, उसे हम शुरू करेंगे। इसका पहला चैप्टर, पहला चैप्टर है मिसाइल मैन, पाठ एक मिसाइल मैन, इसको पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। महान कर्मयोगी अब्दुल कलाम का जन्म तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ था। अब्दुल कलाम, जिन्हें मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है, ये भारत के राष्ट्रपति भी थे। कर्मयोगी, ये कर्मयोगी थे। कर्मयोगी मतलब क्या होता है? कर्मयोगी ऐसा व्यक्ति जिसने अपने कार्य को ही साधना मान लिया हो, या कार्य को ही साधना मानने वाला कर्मयोगी होता है। तो ऐसे थे डॉक्टर अब्दुल कलाम। इनका जन्म तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ था। इनके पिता जैनुलाब्दीन एक नाविक और इनकी माता अशी अम्मा कुशल गृहिणी थी। नाविक माने जो नाव चलाते हैं और गृहिणी जो घर का काम करती हैं। माताजी इस्लाम की शिक्षाएँ तथा रामायण महाभारत की कथाएँ घर पर सुनाया करती थी। इनकी माताजी इन्हें इस्लाम की शिक्षाएँ देती थी तथा साथ-साथ रामायण महाभारत की कथाएँ पर भी घर पर ही सुनाया करती थी। इन संस्कारों का प्रभाव बालक अब्दुल पर पड़ा। मछलियाँ पकड़ना और उसे बेचना परिवार की जीविका का एक मुख्य साधन था। उनके पिता, अब्दुल कलाम जी के पिता नाविक थे, वह मछलियाँ पकड़ते थे, उसे बेचते थे, जिससे परिवार का भरण पोषण होता था, परिवार की जीविका चलती थी। इसके लिए उनके पास एक छोटी सी नौका थी। जब कभी समुद्र में तूफान आता था तो दो तीन दिन तक यह व्यवसाय भी बंद हो जाता था। जब समुद्र में तूफान आ जाता था, नाव नहीं चल पाती थी, तो उनका यह व्यवसाय भी बंद हो जाता था। परिवार पर आर्थिक संकट खड़ा हो जाता था और घर कैसे चले इस पर भी संकट आ जाता था। अब्दुल कलाम परिवार को आर्थिक सहयोग देने के लिए अखबार बेचने लगे। परिवार का खर्च चले इसके लिए अब्दुल कलाम बचपन में ही अखबार बेचने लगे थे। पिता अपने होनहार बालक को आगे बढ़ाने के लिए चिंतित थे। अब्दुल भी पढ़ना चाहते थे। पढ़ने के लिए दूर जाना था और धन भी नहीं था। उनकी ऐसी स्थिति नहीं थी, आर्थिक स्थिति इतनी मजबूत नहीं थी कि इनको पढ़ने के लिए बाहर भेजा जा सके। एक दिन पिताजी ने कहा, अब्दुल, अब तुम पढ़ने के लिए रामनाथपुरम जाओगे। तुम्हारी अम्मा और हमने विचार किया है, अब तुम्हें हम तुम्हें अवश्य पढ़ाएँगे। बालक अब्दुल की प्रसन्नता का पारावार नहीं था। पारावार मतलब सीमा या हद। उनकी प्रसन्नता की कोई सीमा नहीं थी, प्रसन्नता कोई हद नहीं था। वो इतना प्रसन्न हुए पढ़ाई के नाम पर, इसकी कोई सीमा नहीं थी। लेकिन परिवार से दूर जाने का अज्ञात भय भी था। उन्हें अपने परिवार से दूर जाने का अज्ञात भय भी था। पढ़ने के लिए तो कुछ कष्ट सहना ही पड़ेगा। बड़े भाई के साथ अब्दुल को रामनाथपुरम पहुँचा दिया गया। विद्यालय में प्रवेश भी करा दिया गया। यह स्थान समुद्र तट पर स्थित था। यहाँ गर्मी अधिक थी। कक्षाएँ पेड़ों के नीचे चलती थीं। बार बार कक्षाएँ बदलती थीं। एक बार भूल से अब्दुल दूसरी कक्षा में पहुँच गए, यानी कि उन्हें जिस कक्षा में जाना था उसमें न जाकर वह दूसरी कक्षा में पहुँच गए थे। गणित के अध्यापक शिवा सुब्रमण्यम ने डांट कर कहा, जब तुम अपनी कक्षा को भी नहीं पहचान सकते हो, जब तुम अपनी कक्षा को भी नहीं पहचान सकते तो इस विद्यालय में क्यों चले आए? अपने घर जाओ, वहीं गांव के किसी स्कूल में पढ़ो। अब्दुल कलाम को दुख तो हुआ, लेकिन इसे वे चुनौती के रूप में स्वीकार करके जी जान से पढ़ाई में जुट गए। चुनौती चुनौती का अर्थ होता है ललकार, किसी को चुनौती देना, किसी को ललकारना। तो वह इस चुनौती को उसे चुनौती के रूप में स्वीकार कर लिए और जी जान से पढ़ाई में जुट गए। अब्दुल ने बहुत ही परिश्रम एवं लगन से पढ़ना शुरू कर दिया। लगन माने होता है किसी भी कार्य में मन से लग जाना। किसी भी कार्य में, किसी भी काम में यदि आप मन से लगे हैं तो वह लगन से माना जाता है। लगन का अर्थ ही होता है किसी भी कार्य में मन से लग जाना। जब वार्षिक परीक्षा का परिणाम घोषित हुआ, तो इनको गणित विषय में सर्वोच्च अंक प्राप्त हुआ। परीक्षा फल वितरण समारोह में उन्हीं गणित के अध्यापक श्री शिवा सुब्रमण्यम ने उन्हें आगे बुलाया और सम्मानित किया। उन्होंने बड़े आत्मविश्वास से कहा कि एक दिन यह बालक अवश्य ही अपने परिवार और देश का नाम रोशन करेगा, जिससे विद्यालय का गौरव बढ़ेगा। विद्यालय के सभी शिक्षकों ने बालक अब्दुल कलाम को की भूरी भूरी प्रशंसा की और आशीर्वाद दिया। अब्दुल को आगे बढ़ने की प्रेरणा मिली। अब्दुल को आगे बढ़ने की प्रेरणा मिली। प्रेरणा मतलब होता है किसी भी कार्य को करने के लिए दिशा मिल जाना। गुरुजन भी उनका सहयोग और सम्मान करने लगे। एक दिन विज्ञान की कक्षा में शिक्षक ने विमान उड़ने, गति पकड़ने, मुड़ने और उतरने की स्थितियों का वर्णन किया। प्रश्न पूछने पर शिक्षक को ज्ञात हुआ कि इसे छात्र अच्छी तरह, अच्छी प्रकार समझ नहीं सके। अतः एक दिन बच्चों को विज्ञान, बच्चों को लेकर विज्ञान के अध्यापक समुद्र तट पर गए। सायंकाल का समय था, शाम का समय था। पक्षी अपने घोंसलों की ओर वापस आ रहे थे। कुछ कतार में उड़ रहे थे, कुछ स्वतंत्र उड़ते चले जा रहे थे। कभी आगे, कभी पीछे, कभी बाएँ व दाएँ मुड़ जाते थे। उनके दल का नेता बदल जाता था, सभी उसका अनुसरण करते थे। अनुसरण करना माने उनका पीछा करना, उनके उनके रास्ते पर चलना। इस दृश्य के माध्यम से अध्यापक ने वायुयान उड़ाने की संकल्पना सहज ही प्रदान कर दी। बच्चे बहुत खुश थे। कलाम को यह दृश्य बहुत अच्छा लगा। वे चिड़ियों के उड़ने, मुड़ने और कलाबाजियाँ दिखाने के अनुभव को भूल नहीं पाए। उन्होंने भविष्य में वायुयान बनाने और उड़ाने का मन में संकल्प कर लिया। इन्होंने सन उन्नीस सौ चौवन में तिरुचिरापल्ली के सेंट जोसेफ कॉलेज में स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण की। मद्रास के एरोस्पेस इंजीनियरिंग कॉलेज से इंजीनियरिंग की शिक्षा ग्रहण करने के पश्चात नौकरी के लिए वायुसेना में इंटरव्यू दिया तथा डीआरडीओ में भी आवेदन किया। वायुसेना एयरफोर्स का इंटरव्यू देहरादून में हुआ। इन्हें नौवीं, नौवां स्थान प्राप्त हुआ, लेकिन केवल आठ लोगों का ही चयन होना था, अतः इनका चयन नहीं हो सका।
सफलता को इतने पास से दूर होते देखकर इन्हें कष्ट हुआ। ये ऋषिकेश चले गए। इनके दुखी चेहरे को देखकर एक संत ने कहा, बेटा निराश मत हो, शायद ईश्वर तुम्हें कहीं और नियोजित करना चाहता है। नियोजित करना माने किसी निश्चित कार्य में लगाना, अर्थात उन्होंने कहा कि ईश्वर तुम्हें किसी निश्चित कार्य में लगाना चाहता है कि किसी और कार्य में लगाना, तुम्हारे लिए कोई कार्य निश्चित कर लिया है जिसमें वह तुम्हें लगाना चाहता है तो और तुम्हें नियोजित करना चाहता है। परिश्रम करो, आगे बढ़ो। वहाँ से वापस आने पर इन्हें डीआरडीओ में नियुक्ति मिल गई। वे बोले, चलो वायुयान तो नहीं उड़ा सका, परंतु बना तो सकता हूँ। फिर उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। कुछ दिनों के पश्चात इनकी नियुक्ति इसरो में वैज्ञानिक के रूप में हो गई। इन्होंने ब्रह्मोस, अग्नि, त्रिशूल, पृथ्वी, नाग और आदि मिसाइलें बनाई, जिससे भारतीय सेना की शक्ति कई गुना बढ़ गई। इन्होंने ब्रह्मोस, अग्नि, त्रिशूल, पृथ्वी, नाग इन नामों की मिसाइल बनाई थी, जिसके कारण इन्हें मिसाइल मैन कहा जाता है। इन्होंने 11 व 13 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को बड़े ही सुनियोजित ढंग से, सुनियोजित ढंग माने अच्छी प्रकार से योजना बनाकर, सुनियोजित माने अच्छी प्रकार से योजना बनाकर, सुनियोजित ढंग से पोखरण में, पोखरण जो कि राजस्थान में है, में पाँच परमाणु परमाणु बमों का सफल सफल परीक्षण कर विश्व को आश्चर्यचकित करते हुए भारत को परमाणु शक्ति संपन्न शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में प्रतिष्ठित कर दिया। तत्कालीन तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी को दृढ़ इच्छा शक्ति से यह कार्य संपन्न तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की दृढ़ इच्छा शक्ति से यह कार्य संपन्न हुआ। उन्होंने जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान का नारा दिया। अब्दुल कलाम मिसाइल मैन के नाम से विख्यात हो गए। इन्हें सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया। एपीजे अब्दुल कलाम को 25 जुलाई सन 2002 को भारत के राष्ट्रपति पद पर प्रतिष्ठित किया गया। भारत माता की आँखों के तारे इस सपूत को 27 जुलाई 2015 के दिन असम की राजधानी शिलोंग के भारतीय प्रबंधन संस्थान में आईआईएम जिसे कहा जाता है, में रहने योग्य ग्रह विषय पर व्याख्यान देते समय मंच पर ही हृदयाघात हुआ, हार्ट अटैक।
कलाम को सायं साढ़े छः बजे छः तीस बजे बेधानी अस्पताल ले जाया गया, जहां इनका निधन हो गया, इनकी मृत्यु हो गई। तीस जुलाई 2015 को पूर्ण राजकीय सम्मान के साथ तमिलनाडु के रामेश्वरम में इनका अंतिम संस्कार किया गया। इनके अप्रतिम योगदान से, अप्रतिम माने होता है जिसकी अतुलनीय, जिसकी तुलना ना की जा सके, तो इनके अप्रतिम या अतुलनीय योगदान से पूरा देश इस महान देशभक्त को सत सत प्रणाम करता है। तो ये इस चैप्टर को दो बार तीन बार सभी बच्चे पढ़ेंगे। उसके बाद अगली क्लास में हम इस पाठ का अभ्यास कार्य कराएंगे। धन्यवाद।